अच्छा ये बताओ, आपने जैसे अंडे का बताया कि आपका 12 से 15 रुपए का अंडा सेल हो रहा है यहाँ पे, तो ए, सेल कहाँ हो रहा है थोड़ा सा इस बारे में बताओ।
हाँ जी।
जैसे कि कोई फार्मर भाई लेके जा रहे हैं, मतलब कहाँ ज़्यादातर कहाँ सेल हो रहा है अंडा?
गाँवों में हो रहा है ज़्यादातर।
अच्छा, आपका गांव के कितने वोट है लगभग, मतलब कितना बड़ा गांव है आपका?
चार हज़ार वोट है, पैंतालीस सौ।
मतलब अच्छा खासा बड़ा गांव है।
हम्म हम्म। नहीं, साइड के पूरे ज़िले को भी जैसे पास पास के पंद्रह पच्चीस पच्चीस किलोमीटर तक ले जाते हैं।
तो यह अच्छा, 25 किलोमीटर तक के लोग आके लेके जाते हैं।
हाँ, लेके जाते हैं।
अच्छा, जो आपने ये फार्म बना रखा है ये कितने बाई कितने का, मतलब इसकी कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है, थोड़ा सा इस बारे में बताओ।
पंद्रह चौड़ाई, लंबाई साठ फुट है।
अच्छा, 15 इसकी चौड़ाई है और 60 फुट इसकी लंबाई है।
साठ लंबाई है।
तो लगभग इसमें अच्छे से कितनी देसी बर्ड आ सकती है?
ये आ जाते हैं चार, स्टार्टिंग में तो पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ डाले थे।
हम्म हम्म
उसके बाद कुछ ले, ले जा रहे हैं, जिसको चाहिए मुर्गा वो ले जाता है।
हम्म
उसके बाद इसमें तीन सौ अच्छी तरह आ जाते हैं, खुले खुले।
तीन सौ बर्ड आराम से। अच्छा, खुले खुले आ जाते हैं एकदम, मतलब और भी ज़्यादा भी डाल सकते हैं हम, है ना?
हाँ, डाल भी सकते हैं।
अच्छा, तो जो आपने बताया कोक्सी की जो बीमारी आ गई थी, उसका कैसे आपने निदान किया? कहीं डॉक्टर से पूछा या फिर मतलब किसी जो जानकर poultry फार्म भाई उससे पूछा, मतलब कहाँ से आपने जानकारी जुटाई फिर उसकी?
उसके एक poultry farm था, उससे पूछा, वो क्या कॉक्सी की बीमारी है, उसके बाद दवाई दे दी तो वो लगा दी, ठीक हो गई बस।
अच्छा, दवाई से वो ठीक भी हो गया।
दो ही दो ही दिन आई थी बस।
अच्छा, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका poultry pan info में। और दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे युवा भाई से मिलाऊंगा जिन्होंने अपने शौक से इस desi poultry farm की शुरुआत करी थी और अब उन्होंने अपना ये desi poultry farm का काम बढ़ा लिया है। तो उनसे हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लें भाई किस तरीके से वो मैनेजमेंट कर रहे हैं, क्या इसके अंदर प्रॉफिट है, क्या इसके अंदर लॉस है, हर जो इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो के अंदर मैं कवर करूंगा, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहे। साथ में दोस्तों आपको बता दूं, जो नीचे आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, ये मेरा एक व्हाट्सअप ग्रुप है जिसके अंदर बहुत सारे poultry फार्म भाई जुड़े हुए हैं, तो आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने स्टेट का नाम और अपने खुद का नाम लिख के मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना है, ताकि मैं आपको ये व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करवा सकूं, जिससे आपको मार्केटिंग करने में मदद मिलेगी। साथ में जो poultry farming में बीमारी आती है वो भी आप एक दूसरे एक्सपीरियंस poultry फार्म में भाई से सीख सकते हैं। बाकी चलिए जो आज की वीडियो उसको यहाँ पे हम कवर करते हैं। तो नमस्कार भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। थोड़ा अपने बारे में और अपनी इस मुर्गी फार्म की लोकेशन के बारे में बताएं जहां पे आपने ये आर आई आर मुर्गियां पालन कर रखा है।
मेरा नाम गुरसेवक सिंह है, मेरा गांव बहलोल नगर, जिला हनुमानगढ़, राजस्थान से है।
अच्छा, ये भैया का एड्रेस है। अच्छा भैया, आपने कितने टाइम से ये desi poultry farming कर रहे हो आप?
वैसे सौ बर्ड तो बहुत चिर से हम हमने पाल रखे हैं। ये दो साल हो गए ये आ रही है, और पिछली बार डबल एफ जी थे, अब की बार अंडे के लिए बहुत मार्केट ज़्यादा थी, इसलिए अब की बार आ रही है डाला है।
अच्छा अच्छा, आर I R डाला है। अच्छा, ये बताओ इससे पहले कि आप, आपकी एजुकेशन क्या है, आपने कहाँ तक स्टडी करी है और इसके अलावा आप क्या काम करते हो?
मैं बीए क्लियर की है और उसके साथ आईटीआई भी की है।
आईटीआई भी कर रखी है आपने।
हाँ जी।
अच्छा, और अभी फ़िलहाल आपका साइड बिजनेस और क्या है इस?
मेरी खेती है जी।
अच्छा, खेती के साथ आप इसमें साइड बिजनेस कर रहे हो आप।
poultry फार्म करें। हाँ जी।
अच्छा, आपने बताया था मेरे को ऑफ कैमरा कि आपने शौक से शुरुआत करी थी, आपका एक शौक था इसके अंदर आने का, और अब आपने काम बढ़ा लिया, तो इसकी मैं थोड़ी वजह जानना चाहूँगा भाई, इसकी पीछे क्या वजह है?
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। पीछे हमने डबल एफ जी डाला था, उसके अंदर अच्छा मुनाफा हुआ है, इसलिए अब की बार थोड़ा सा बढ़ा लिया है मुर्गे भी।
अच्छा, तो आपने पहले तो डबल एफ जी ब्रीड डाली और अब आर आई आर पे आप चेंज हो गए, तो इसके बारे में जानना चाहूँगा मैं, ये क्या वजह है, थोड़ा ये बताओ इस बारे में।
हमारे यहाँ थोड़ा सा अंडे की लागत ज़्यादा है, इसलिए हम आर आई डाला है।
अच्छा अच्छा, अंडे की वैसे तो देसी poultry फार्मर भाइयों को बड़ी शिकायतें आती है बेचने में, आप कह रहे हो यहाँ पे ज़्यादा अंडे में प्रॉफिट है, तो मतलब अंडे का क्या रेट मिल रहा है आपकी इधर?
यहाँ कोई बारह पंद्रह रुपये मिल रहा है।
अच्छा, बारह पंद्रह रुपये।
हाँ जी।
उस बारह पंद्रह रुपये में क्या लागत लग जाती है लगभग आपकी दाने की और इनकी जो मतलब रख रखाव की बर्ड की?
वैसे तो दिन के कोई छः सात सौ रुपये लग लग जाता है फीड का खर्चा।
अच्छा, नहीं आपने पर बर्ड का निकाल के देखा है कभी कि भाई एक बर्ड पे हमारा कितना दाना खा के मतलब अंडे की कॉस्ट मतलब प्रॉफिट कितना आ रहा है अंडे पे?
एक दिन का। एक दिन का वैसे तो एक रुपया खाता है।
अच्छा,
एक रुपये में ये अंडे देते थे, अंडा बारह पंद्रह।
मतलब एक रुपये एक रुपये एक बर्ड खा लेती है एक दिन में, ठीक है।
हाँ जी, एक दिन में।
तो ये भैया ने जानकारी दी। अच्छा, मैं देख रहा हूँ आपने शेड एकदम घर के नज़दीक में बना रखा है, तो जो ये फार्मी मुर्गे होते हैं जो सफ़ेद रंग के, उनमें तो बहुत ज़्यादा बदबू आती है, तो इस इस तरीके की कोई दिक्कत परेशानी नहीं आती आपके घर वालों को इससे?
हाँ जी हाँ जी। हाँ। जमा नहीं, दिक्कत आ रही नहीं है, पास में खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं आई। पिछली बार भी डाला था, कोई दिक्कत नहीं आएगी, नहीं कोई परेशानी नहीं है।
हाँ, अच्छा अच्छा, मतलब कोई परेशानी नहीं है आपको। अच्छा, जो आपने ये फार्म बना रखा है ये कितने बाई कितने का, मतलब इसकी कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है, थोड़ा सा इस बारे में बताओ।
पंद्रह चौड़ाई, लंबाई साठ फुट है,
अच्छा, पंद्रह इसकी चौड़ाई है और साठ फुट इसकी लंबाई है, तो लगभग इसमें अच्छे से कितनी देसी बर्ड आ सकती है?
साठ लंबाई है। ये आ जाते चार, स्टार्टिंग में तो पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ डाले थे, उसके बाद कुछ ले, ले जा रहे हैं, जिसको चाहिए मुर्गा वो ले जाता है।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद इसमें तीन सौ अच्छी तरह आ जाते हैं, खुले खुले।
तीन सौ बर्ड आराम से। अच्छा, खुले खुले आ जाते हैं एकदम, मतलब और भी ज़्यादा भी डाल सकते हैं हम, है ना?
हाँ हाँ, डाल भी सकते हैं।
अच्छा अच्छा, ये बताओ, आपने जैसे अंडे का बताया कि आपका बारह से पंद्रह रुपए का अंडा सेल हो रहा है यहाँ पे, तो ए, सेल कहाँ हो रहा है, थोड़ा सा इस बारे में बताओ, जैसे कि कोई फार्मर भाई लेके जा रहे हैं, मतलब कहाँ ज़्यादातर कहाँ सेल हो रहा है अंडा?
हाँ जी। गाँवों में हो रहा है ज़्यादातर।
अच्छा, आपका गांव के कितने वोट है लगभग, मतलब कितना बड़ा गांव है आपका?
चार हज़ार वोट है, पैंतालीस सौ।
मतलब अच्छा खासा बड़ा गांव है, तो यही।
हम्म हम्म नहीं, साइड के पूरे ज़िले को भी, जैसे पास पास के पंद्रह पच्चीस पच्चीस किलोमीटर तक ले जाते हैं।
अच्छा पच्चीस किलोमीटर तक के लोग आके लेके जाते हैं।
हाँ लेके जाते हैं।
अच्छा तो आपने मार्केटिंग कैसे करी, मतलब कैसे आपने बताया कि आ, आपका फार्म यहाँ पे है, उन लोगों को कैसे पता लगा?
हमारे कम से कम हमको पचास साल हो गए यहाँ मुर्गे रखते हुए।
हम्म हम्म हम्म।
वह पहले पहले पचास सौ पचास सौ ऐसे रखते थे।
अच्छा।
उनको पता भी वहाँ अंडे मिलते हैं, इसलिए हमने फिर पिछले साल ज़्यादा डाल लिए।
अच्छा, मतलब आपकी पहले से मार्केट हो रखी है।
पहले से मार्केट है स्टार्टिंग से।
अच्छा, मतलब ये तो ऐसा काम हो गया ना, दादा लाई पोता भरते हैं ना, वो वाला काम हो गया है ना।
हाँ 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 वैसे हाँ।
अच्छा अच्छा, बहुत ही भाई ने अच्छी जानकारी दी। तो मैं धीरे धीरे मार्केटिंग जुड़ती है।
हाँ जी हाँ जी।
तो अच्छा ये बताओ, इस काम में मेहनत कितनी है?
नॉर्मल मेहनत है, सुबह दाना डालना है, शाम को दाना डालना है और पानी डालना है, बस इतनी है मेहनत।
बस इतनी मेहनत है, इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं है, मेहनत वाला काम नहीं है।
मेहनत नहीं है नहीं है।
अच्छा अच्छा, देखो ऐसा है कि poultry farming के अंदर लॉस भी लगता है, तो आपने इतने साल हो गए आपको poultry farming करते हो, आपने कुछ घाटा भी खाया है, तो थोड़ा सा उसके बारे में अपना एक्सपीरियंस शेयर करो।
हाँ जी हाँ जी। अभी तक लॉस तो नहीं हुआ है अभी।
हम्म लेकिन कोई बीमारी कभी आई हो, कभी ऐसी दिक्कत परेशानी आई हो?
हाँ हाँ। पिछली बार कोक्सी की थोड़ी बहुत दिक्कत आई थी, उसके अंदर बीस पच्चीस बर्ड मरे थे।
अच्छा। हम्म हम्म उसके बाद में ऐसी कोई शिकायत नहीं आई आपको?
नहीं आई उसके बाद।
अच्छा, तो जो आपने बताया कोक्सी की जो बीमारी आ गई थी, उसका कैसे आपने निदान किया? कहीं डॉक्टर से पूछा या फिर मतलब किसी जो जानकर poultry फार्म भाई उससे पूछा, मतलब कहाँ से आपने जानकारी जुटाई फिर उसकी?
उसके एक poultry फार्म था, उससे पूछा वो क्या कॉक्सी की बीमारी है, उसके बाद दवाई दे दी तो वो लगा दी, ठीक हो गई बस।
अच्छा, दवाई से वो ठीक भी हो गया।
दो ही दो ही दिन आई थी बस।
अच्छा अच्छा, वैसे poultry फार्मर को लॉस ना हो इसके लिए बहुत सारे poultry फार्मर भाई ट्रेनिंग भी लेते हैं, क्या आपने भी ट्रेनिंग ली है इसकी कभी?
नहीं ट्रेनिंग नहीं ली, क्योंकि हमें बहुत चेर हो गया हमें मुर्गे रखते हुए।
अच्छा अच्छा, बहुत सालों से आप मुर्गे रख रहे हो तो ट्रेनिंग तो वैसे ही होगी।
हाँ हाँ। हाँ वैसी होगी।
देखो भाई वो ऐसा है, जो भी इस वीडियो को देख रहा है, या तो एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर आपके पास में ट्रेनिंग होनी चाहिए।
हम्म हम्म। हाँ जी।
अगर नया काम कर रहे हो तो ट्रेनिंग लो, और नहीं तो अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आप अपने आप बीमारियों से निपट लोगे।
हाँ जी। हाँ जी।
ऐसा नहीं कि desi poultry में बीमारियाँ नहीं आती है ना, नॉर्मल आती है, लेकिन उतनी ब्रॉयलर जितनी नहीं आती सफ़ेद फार्मी मुर्गे जैसी।
आती है, नॉर्मल सी आती है। हाँ वो उतनी नहीं आती है। हाँ जी।
अच्छा अच्छा, कोई नया poultry फार्म में भाई करना चाहे, आपसे मुर्गियाँ खरीदना चाहे, आपके नज़दीक का हो, तो उसे क्या रेट में सेल, मतलब रेट तो चलो हम डिस्क्लोज नहीं करेंगे, देखो ऊपर नीचे होते रहते हैं, लेकिन आप हमारी वीडियो देख के कोई आपके पास भाई आएगा तो कुछ छूट छूट दोगे उसे आप?
हम्म हम्म। हाँ जी हाँ जी। हाँ उस, उसको शूट कर देंगे।
अच्छा, छूट कर दोगे उसे।
हाँ जी।
अच्छा, कितने परसेंट की, थोड़ा वीडियो में ये भी बोल दो।
कोई ये दस परसेंट लॉस कर देंगे।
अच्छा, दस परसेंट लेस कर देंगे तो दस परसेंट काफ़ी हो जाता है, है ना।
हम्म हम्म।
तो भाई देखो ज़रूर बताना कि मेरी वीडियो देख के आए हो।
हाँ हाँ।
अच्छा भैया, एक चीज़ और बताओ कि आप इस जो काम कर रहे हो इससे आप संतुष्ट हो, मतलब घर वाले कुछ बोलते नहीं इस काम के लिए?
नहीं नहीं कोई कुछ नहीं कहता।
अच्छा, क्योंकि देखो आप अच्छे जिम्मेदार जट जमींदार आदमी हो, तो मतलब अच्छा अपना खेती बाड़ी है, अपना काम है, तो कोई इज्जत भी होती है ना, तो इस ऐसे लेके कोई बोलता नहीं है कुछ?
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। नहीं नहीं कोई कुछ नहीं बोलता।
हाँ, क्योंकि आज के टाइम में पैसा सबसे ज़रूरी चीज़ हो गई है।
हाँ हाँ।
देखो ऐसा है कि आप किसी भी वर्ग से हो, आपको कमाना मेहनत करना आना चाहिए, है ना।
हम्म हम्म।
अच्छा ये और बता दो मुझे आप, अब आगे का क्या प्लान है आप इसके अंदर, मतलब प्रॉफिट अब आ, आपको आ रहा है, क्या इतनी बर्ड पे आप काम करोगे या कुछ आगे भी बढ़ाओगे?
हाँ जी जी। बढ़ाएंगे कुछ, उसके बाद खेत में बनाएंगे इसको।
अच्छा, खेत में बनाओगे।
हम्म
अच्छा देखो, मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व करी, वैसे तो जगह है आपके पास में, आप यहाँ पे इनको थोड़ा फ्री रेंज एरिया देते हो, वैसे घुमाते हो बाहर?
हम्म हम्म हम्म। हाँ कुछ और छोड़ देते हैं बाहर।
अच्छा, छोड़ देते हो। हाँ, तो फ्री रेंज एरिया देना ज़रूरी है, तो बर्ड को देना चाहिए।
हम्म हाँ हाँ। हाँ जी जी।
तो धन्यवाद भाई इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए। और बाकी भाई का नंबर जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पूरा एड्रेस भी मिल जाएगा, भाई को संपर्क कर लेना और हमारी वीडियो से कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा आपको, तो आप इनसे लेके जा सकते हो। आर आई आर की बर्ड है इनके पास में, लाल मुर्गी जिसका अंडा भी ब्राउन कलर का आता है। तो धन्यवाद भाई।